नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कौन से hidden charges होते हैं, कौन से charges आपको पे करने पड़ते हैं जब आप Groww App पे ट्रेड करते हैं, चाहे वो Intraday ट्रेड हो चाहे वो delivery ट्रेड हो, आपको कौन से कौन से charges पे करने पड़ते हैं वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस Groww App के अंदर ऑलरेडी प्रोवाइडेड है। अगर आप म्यूचुअल फंड्स पे ट्रेड करना चाहते हैं, म्यूचुअल फंड्स बाय करना चाहते हैं तो आपको कौन से charges पे करने पड़ते हैं, या फिर अगर आप यूएस स्टॉक्स पे ट्रेड करना चाहते हैं तो कौन से charges पे करने पड़ते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस Groww App के अंदर प्रोवाइड हो जाएगी। सो, अगर आप इस Groww App पे एंटर कर चुके हैं तो आपको कहाँ जाना है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा यू सेक्शन, आपको यू सेक्शन को क्लिक करना है। यू सेक्शन को आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप नीचे स्क्रोल करेंगे, आप जैसे ही स्क्रोल करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको Groww में प्राइसिंग का ऑप्शन शो कर रहा होगा। आपको Groww के प्राइसिंग के ऑप्शन में क्लिक करना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आपको एक दूसरे इंटरफेस पे ले जाएगा जहाँ पर आपको सारे ब्रोकरेज के charges एंड प्राइसिंग शो हो जाएगा। सो आप थोड़ा सा नीचे आएंगे। सो अभी वुमेंस डे कल निकला है एंड यहाँ पर एक ऑफर सेलिब्रेट कर रहे हैं Groww App जिस पे zero percent brokerage from eighteen to fifteen March for all women investors. So eight to fifteen March तक वुमेन इन्वेस्टर्स के लिए ज़ीरो ब्रोकरेज है and hats off to Groww app जो एक बढ़िया इनिशिएटिव ले रहे हैं। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो account opening charges, trading और demat account opening zero rupees है। आपको कोई अकाउंट ओपनिंग के charges पे करने की ज़रूरत नहीं है। नीचे आप देखेंगे तो ए सी ए एम सी आपको दिख रहा है अकाउंट मेंटेनेंस charges, जो कि अगर आप दूसरे ऐप्स की तरफ जाएंगे, जो दूसरे ट्रेडिंग ऐप्स की तरफ, जैसे कि ज़ीरोधा हो गया, अपस्टॉक्स हो गया, फायर्स हो गया, तो वो लोग अकाउंट मेंटेनेंस charges लेते हैं क्वार्टरली, ईयरली, सिक्स मंथ के बेसिस पे। बट यहाँ पर आपको ज़ीरो रुपीज़ पे करना है और ये क्वार्टरली सेवेंटी फाइव रुपीज़ हुआ करता था जो कि अब ज़ीरो रुपीज़ हो चुका है। आप नीचे देख सकते हैं आपको ब्रोकरेज शो कर रहा है, that is the twenty rupees और zero point zero five percent of per executed order, whichever is lower. कोई भी जो लोअर होगा इन दोनों में से ब्रोकरेज वही चार्ज किया जाएगा आप लोगों से, ठीक है। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, आपको देख सकते हैं कि ब्रोकरेज का कैलकुलेटर भी शो कर रहा है। अगर आपको स्टॉक पे ट्रेड करना चाहते हैं, आप उससे पहले चाहते हैं कि मैं इतनी क्वांटिटीज बाय कर रहा हूँ, मेरा ये एग्जिट प्राइस है एंड मेरा ये बाय प्राइस है, तो इन टोटल मुझे कितनी ब्रोकरेज पे करनी पड़ेगी, तो आप ब्रोकरेज कैलकुलेटर पे क्लिक करके आपके लिए एक पॉपअप आएगा जहां पर आपको नेक्स्ट विंडो पे लेकर जाएंगे एंड आप वहां पर सारी डिटेल्स को फिल कर सकते हैं। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको रेगुलेटरी के और स्टैट्यूटरी के चार्जेस शो करना स्टार्ट कर जाएंगे। आप देख सकते हैं आपको दो कॉलम्स प्रोवाइडेड हैं, एक तो Intraday एंड एक Delivery का। सबसे पहले अगर हम चार्ज की बात करें that is the S T T securities transaction tax. Intraday पे आपको पे करना है zero point zero two five percent and delivery में zero point one percent. Stamp duty की बात करते हैं तो आपको पे करना होगा zero point zero zero three percent and zero point zero one five percent और ये बहुत कम है, ठीक है। Exchange transaction charge, SEBI turnover charges, ये दोनों सेम रहते हैं, चाहे आप Intraday में हो चाहे आप Delivery में ट्रेड कर रहे हो, ठीक है। डीपी चार्जेस की बात करें तो हमारे लिए Intraday में ज़ीरो रुपीज़ है एंड Delivery में थर्टीन पॉइंट फाइव रुपीज़ है पर कंपनी, ठीक है, जिस पे आप ट्रेड करेंगे। अब आते हैं थोड़ा सा नीचे और स्क्रॉल करके देखते हैं तो आपको पेनल्टीज पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा that is auto square off charges. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको ऑटो स्क्वायर ऑफ चार्जेस पे लिखा हुआ है फिफ्टी रुपीज़ पर पोजीशन। सो अगर आप एक Intraday ट्रेडर हो और आप ऑप्शंस पे ट्रेड और आपने Intraday ट्रेडिंग कर रखी है, सो यहाँ पर ऑटो स्क्वायर ऑफ चार्जेस जो होते हैं, जो मतलब अगर आपने ट्रेड ले रखा है और इनका जो टाइम पीरियड है स्क्वायर ऑफ करने का दैट इज थ्री फिफ्टीन, अगर आपने थ्री फिफ्टीन से पहले एग्जिट नहीं करी अपनी Intraday पोजीशन को एंड इन लोगों ने ऑटो स्क्वायर ऑफ करा तो वहाँ पर आपके फिफ्टी रुपीज़ पेनल्टी के थ्रू पर पोजीशन के हिसाब से चले जाएंगे, ठीक है। तो इसका ख्याल आप लोगों को रखना पड़ेगा। एंड आप नीचे देख सकते हैं आपको दिख रहा होगा एटीन परसेंट जी एस टी जो कि सब लोग चार्ज करते हैं on brokerage, C D S L charges, exchange transaction charges and auto square off. So बहुत इजी वे में आप लोगों को सारे के सारे चार्जेस बता दिए गए हैं कि आप लोगों को लगता है कि यार फिफ्टी रुपीज़ कट गया और ऑटोमेटिकली वो हट भी गया था, तो आपको यहाँ पर स्क्रॉल करके देखना चाहिए कि अगर आपने ऑटो स्क्वायर ऑफ हुआ होगा तो फिफ्टी रुपीज़ प्लस जीएसटी आपका डिडक्ट हो जाएगा। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो नी-, आप यहाँ देख सकते हैं, थोड़ा सा ऊपर आप स्क्रॉल करेंगे तो आपके पास एक और ऑप्शन आ गया म्यूचुअल फंड्स का। सो म्यूचुअल फंड्स पे भी आपको दिखा रहा है कि no charge for investing and और redeeming from mutual funds, that is the very good thing जो कि Groww App कर रही है। आप यूएस स्टॉक्स पे भी देख सकते हैं कि कोई चार्जेस नहीं है अकाउंट ओपनिंग एएमसी ब्रोकरेज में, बट अगर आप नीचे आएंगे तो अदर चार्जेस जो एप्लीकेबल होते हैं जो कि यूएसडी आईएनआर एक्सचेंज रेट होता है जो कि बैंक के थ्रू ही एप्लीकेबल होता है। बैंक के चार्जेस भी बैंक के थ्रू ही एप्लीकेबल होते हैं, इनका कोई उस पर रोल नहीं होता है। withdrawal charges अगर आप फर्स्ट विड्रॉ करते हैं तो आपको ज़ीरो डॉलर पे करने पड़ते हैं, बट आफ्टर that आपको पर विड्रॉवल पे नाइन डॉलर्स पे करने पड़ते हैं। एक्सचेंज फी जो होती है अगर आप सेल करते हैं तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू डॉलर होती है जो कि चार्ज करता है एक्सचेंज।
ठीक है, तो यहाँ पर आपको सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा दी गई है म्यूचुअल फंड्स की, स्टॉक्स की, जो भी आपके चार्जेस होते हैं जो कि आप पे करते हो एक्चुअल बेसिस पे। सो आई होप इस वीडियो ने आपके लिए सब कुछ कवर कर दिया होगा। आपको सिंगल क्लिक के अंदर Groww App के अंदर ही सारे चार्जेस प्रोवाइड हो जाते हैं। अब आप ये सारे चार्जेस को एक बार रीड करिए, ब्रोकरेज कैलकुलेटर का यूज़ करिए and start trading and investing in Groww app. मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।